बहुत समय पहले चार्ली नाम का एक डायनासोर रहता था, जो सभी के साथ अच्छा और अच्छा व्यवहार करता था। हालांकि उसकी गर्दन बहुत लंबी थी, जिससे वह खुश नहीं था। उसके दोस्त उसकी लंबी गर्दन का मजाक उड़ाते थे, जिससे उसे बहुत दुख होता था। एक दिन चार्ली के दोस्त ने उसे एक घर की पार्टी में आमंत्रित किया। वह इसे लेकर बहुत उत्साहित था और उसने अपना सबसे अच्छा सूट और धनुष पहन लिया। जैसे ही चार्ली अपने दोस्त के घर में प्रवेश करने वाला था, उसका सिर दीवार से टकरा गया और उसकी लंबी गर्दन के कारण वह अंदर नहीं जा सका। सभी लोग हंसने लगे और उसका मजाक उड़ाने लगे। चार्ली की आंखों से आंसू छलक पड़े और वह खूब रोता हुआ वहां से भागा। वह इतनी तेजी से भागा कि उसे पता ही नहीं चला कि वह कहाँ जा रहा है। उसने खुद से कहा, मुझे अपनी लंबी गर्दन से नफरत है। यह मुझे मूर्ख जैसा बनाता है। मैं कभी किसी के काम नहीं आऊंगा। जल्द ही उसने खुद को जंगल में पाया और घर वापस जाने का रास्ता भूल गया। रोने धोने और भागदौड़ से थककर चार्ली एक ऊंचे पेड़ के पास सो गया। सुबह चार्ली की नींद किसी के बहुत फूट-फूट कर रोने की आवाज से खुली। उसने चारों ओर देखा लेकिन उसे कोई प्राणी नजर नहीं आया। फिर उन्होंने पूछा, कौन रो रहा है? अपने आप को दिखाएं। एक कांपती आवाज ने कहा, यह मैं हूँ, चारण हूँ मैं। चार्ली अपने पैरों के पास एक छोटे से पौधे को देखने के लिए झुका, जिसकी आंखों में आंसू थे। पौधे से यह पूछने पर कि वह क्यों रो रहा है, पौधे ने कहा, मैं बढ़ नहीं पा रहा हूँ क्योंकि ऊंचे-ऊंचे पेड़ सूरज की सारी रोशनी को मुझ तक पहुँचने से रोकते हैं। मैं भी उनकी तरह लंबा होना चाहता हूँ। और यह सिर्फ मैं ही नहीं, बल्कि हम में से कई लोग हैं। चार्ली को पौधों के लिए बुरा लगा और उसने सोचा कि वह उनकी कैसे मदद कर सकता है। अचानक उसे एक विचार आया। उन्होंने छोटे पौधों से उनकी मदद करने का वादा किया। चार्ली ने ऊंचे पेड़ों की शाखाओं तक पहुंचने के लिए अपनी लंबी गर्दन का इस्तेमाल किया और सूरज की रोशनी को जमीन तक पहुंचने के लिए पर्याप्त पत्तियां खा ली। हालांकि उसने सारी पत्तियां नहीं खाई ताकि ऊंचे पेड़ भी जीवित रह सकें। छोटे पौधे इतने खुश थे कि वे गाने लगे और सूरज की रोशनी में आनंद मनाने लगे। उन्होंने चार्ली को उसकी मदद के लिए धन्यवाद दिया और उसके अच्छे दोस्त बन गए। अंततः चार्ली को एहसास हुआ कि वह भी दूसरों के लिए उपयोगी हो सकता है और उसे अपने अच्छे गुणों पर गर्व होना चाहिए।